मंगला चरण के सलोक ब्राम करके गोस्तामी तुलसिदाज जी पांच सौर्ठों में पंच देवों को बंदना करते। मानों पंच देव की बंदना करके जय जय देखो। पंच देव बंदना आवश्र करते। शूर की बंदना करते। गडेस जी की बंदना करते, छीर सागर में स्यम करने बढ़ते, भगवान स्री हरी की बंदना करते, संकर जी की बंदना करते, और अंतिम सर्था में गुरू चरणों की बंदना करते, रामायण की मध्यस्थता हमने पुर्व में आपको सावधान किया गुरू बंधना था मध्ध में गुरू है और जो मध्ध में है मतलब प्रमुख है बंधों गुरू पदेकन्ड कृपा सिंधु नरू में घरी रामा महामोहे तमकुन जासुबचन गर्विग्धड़ रामायण की पहली चौपाई गुरू बंधना से सुरू होती है तुलसी दास्ती की पर्थम चौपाई बंधा मोगुरू पद पदल पारादा सुरची सुदाश सरे से नुरागा मैं उन गुरू महराज के चरण कमलों की बंधना करता हूं जो कृपा के समुत्र है नरूप में स्रीहरी ही है देखो यहां भी गुष्वामी जी भगमान गुरू को स्रीहरी का रूप बता रहे है श्लोप भी कहता गुरूर ब्रम्हा गुरूर विष्णु गुरूर देव महेश्वरा गुरूर साख्शात पन्द्रम्हा पश्वरे से गुरूर देवा गुरू की बड़ी महमा कुलुषी दास्ती बाबा कहते है मैं उन्हें गुरू भगवान से को प्रणाम करता हूं बंदन करता हूं जिनके चर्णों की दया से जीवन भन्न होता है स्रीहरी की प्राप्ती होती है भगबत दर्शन होता है ऐसे भगवान को स्रीहरी रूप मान करके बंदन करता हूँ अमें यमूरे मैं जूरने चारू समन सकले भव रुजपरी बारू देखो भगवान भी गुरू की महमा गाते हैं गुरू महमा मूल है संजीबनी बूटी का सुंदर चून है गुरू महमा गुरू करपा जिनके जीवन में गुरू के चर्णों की धूली होती है उनको कभी भी भव रोगों में नहीं पढ़ना पड़ता बव से पार कराते हैं बेडा पार कराते हैं भगबान गुरुनेल बव से पार कराते हैं संजीबनी भूती का उदाहरन देकर के तिलसी दाश्टी कहते हैं कि जो गुरू के चरणों की धूली लेते हैं धूली कार दिये नहीं है को उनके पाउं की माती लेकर सरीर में लगा दो तो जेजे हो जेए तो बात तो ठीक है पर गुरू चरणरज का एक अर्थ है आज्या का पालन करना तुम धूरा तो खूब लगा रहे पर मान कचूड़े ही नहीं एक बार जबती हमको मिले तो हमने का भईया क्यों पीते हो क्या जरूरत है पीने मराज का आदत पड़े प्याइट तो है लेकर भगवान पहले लगा देए वह उससे क्या हो जाता है कुछ नहीं हमने ही आप सब के स्री मुख से सुना है जो भगवान भोग लगा लो तो भगवान का प्रसाद बन जा राम कथा कल्प रख्ष है भगवान को भोग लगा करके पाना चाहिए पर ऐसा भोग लगाओ जो पाने यूंग हो एक बार हम एक जगए राम कथा करें है बहुत तो हमने का कथा में कहा कि भई जो एक साल तक प्रतिदिन राम करत मानस का पाठ करता है उसकी कोई भी कामना पूर्ण हो जाते हैं अब देड़ दो साल बाद वो फिर मिले हमें बुले मरा तुम तो काते साल वर पाठ करियो जो कामना होगी पूर्ण हो जए डाई साल हो गए आज लोग पूरी नीम है आगे हमने कहा है ऐसा तो हो नहीं सकता भई कामना क्या थी बोले कुछ नहीं परो आप जनमली पूर नहीं हो ला कैसी एक बार हम परिक्मा लगा रहे थे एक माता जी हनमान काली साफ पढ़ रही कि पुस्तक लेकर के उसमें चौपाई आ थी तुम राध रक्षक काहू को डरना अब पढ़ रही कि तुम राध रख काहू को डरना कैसे कल्यार होगे अर्धका अगर्ध करोगे तो कहाँ से कल्यार होगा पढ़ो पर उतना हमने पुर्म में आपको सावधानी को जितना समझ आए उतना पढ़ो उसी प्रकार दाता गुरू चरण रज का अर्थ यह नहीं है कि उनके चरणों में आप लोट जाओ भभूती लगा लो गुरू चरण रज का अर्थ है उनकी बाक्यों पर चलो मानो मातो पिता गुरू प्रभू की बानी कीजे का अर्थ परम सुर्जानी माता पिता गुरू प्रभू की बानी मान लो गुरी भी हो पर भला होगा उल्टा हो पर कल्यान होगा एक बार एक महत्मा एक राजा के घर गहें राजा के यहां बड़े बड़े जोटसाचार थे आचार थे दर्शन करने आए सब एक पंडिक जी बड़े सीधे साधे थे विचारे संथ पहुँचे हुए थे उनके पीछे पढ़ गए वो गुरू जी के मराज कोई मंत्र दे दो दीख्षा दे दो चमतकार वाला अच्छ दो कान नास का मुख दूसरा चमतकार सूर्भगवान का प्रतक्ष देखो अपने टेम से चले जाते अपने टेम से रोज आ जाते हैं यह लाइट जलाओ तो बिल महीने भर में फलाना फलाना आ जाता इतने जमा करो बढ़ना कनेक्शन कटेगा कुर्की हो जाएगा पर धन् फिरी में उजयारा रोज दे रहे हैं अपने टाइम पर आ जाते हैं तुम सोच आए जगो आग तक कोई बिल नहीं भेजा परंतु हम आप भगवान का उपकार और चमतकार नहीं नाम के यही जीवन का सबसे बड़ा दुस परिनाम है तो महत्मा के पीछे वो बालक पढ़ महत्मा रोज के अब यह तना कोर बढ़ो अब जो रोज पांचे पर दो वैसे तो भीड़ून महत्मा के पास पड़ी रहे हैं एक दिन महत्मा जारे जंगल जा रहे हैं जो पांचे हैं बोड़िए आप तो मंत्र लईके नहीं बिकाल तो मैं भग जावा अब वो विचारे लोटा लेके अजो पाँचें पाँचें बे आगे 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 बे हर बाइगा हग जा यार भाइग यह पीछा ना छोड़ा चलते चलते दो तीन किलो मीटर चल दिये महत्मा पर यह पीछा ही ना छोड़ा जातो रहे थे डोल डालो अब गुस्सा आगया महत्मा को सो लोटा लिया भाग रहा वरना माल लोटा खपार फोड़ दई इसे लगा कि यहीं मंत्र है क्योंकि इसने कुछ देर पहले कहा ताम मंत्र देंदो भाग रहा कि माल लोटा खपार फोड़ दई इसने कहा सोचा कि ठी जिक भी कहा, अबर यह भी कहा कि मार लोटा खपार फोड़ दोई, लगता यही मंत्रे माराज निष्ठा इसकी प्रवलती मंत्र सिद्ध हो गया एक बार राजा का राज कुमार बालक बीमार पड़ा सब बैद हार गए बड़े बड़े ओज़ा तांत्रिक बुलाए गए कोई बड़ी तांत्रिक क्रिया की गई थी राज कुमार के उपर पर वो ठीक ना हो ये भी जोपड़ी बना करके बैठा रहता था गुरुजी का रोज ध्यान करता था मंत्र वही था मार लोटा खपार भोड़ दई रोज जपता था कानो कान इसको ख़बर लगी कि राज के जो राजा है उनके राज कुमार को प्रेत बाधा हो गई लोगों ने इनसे कहा भई तुम जा तुम भी तो माला जपत राज कुछू के चमतकार दिखा इसने का ठीक है राज भवन पहुंचा तो पहले से ही करम कान्डी ब्रामन अनुस्ठान कर रहे कोई मंत्र पढ़ रहा बैद कुछ कर रहे सब कोई प्राथना कर रहा कोई हवन कर रहा लगे यह पहुंच गया अनायास इसके हरदय में गुरू निष्ठा बड़ी प्रबल थी तो जग गई देखना गुरू करपा कैसी होती है स्रीमानी और इसने चिला करके कह दिया सुनो हम इसे इस पल में ठीक कर देंगे सब चौक गए राजा भी बोला भी करके दिखाओ आये तो बहुत कहने बाले पर कोई कर नहीं पाया ठीक ओजा खोड़ा पीछे यह पहुंचा राजकुमार के कान में जाकर के इसने वही गुरू मंत्र बोल दिया और दयालू बात यहीं ब्राम नहीं होती तीन मार कहा और उसके सरीर में चेतना आग गई वो राजकुमार उठके बैठ गया हाहा कार मच गया राजा सरनागत हो गए बड़े बड़े ओजा तांत्रिक सिद्ध पुरस मंदन करने लगे अब तो भीड लगने लगी इस थान मन गया रोज दर्सन का इनका भवूती वितरने लगे एक दिन इनके ही राजा के जो गुरुजी थे जो इसके भी गुरुजी थे वो भी इनके दर्सन करने आए उन्हें तो पता नहीं चाहिए फलाना चेला वो तो भूल गए थे गुरू जी ने सुना कि भाई कोई ऐसा ऐसा भै बड़े जानकार है गुरू जी ने सोचा भई ऐसे साधू के दर्शन करे अब गुरू जी को जहां इसने लेंड में खड़ा होते हुए देखा भाग आशन से सरनागत हो गया गुरुजी बोले भई यह क्या है अरे आप तो हमाई गुरुजी ने देखा बड़े-बड़े महात्मा इसको प्रणाम कर रहे हमको प्रणाम कर रहे भई यह दीख्षा कवदी भई उते जंगल में आप गुरुजी प्रणाम है कि हमने फिक्स चेला बनाए तो सब ध्यान है कि जो हमाँ चेला एक जो बड़वनों खोचेला अंगलोई की ध्यान ही निया के मंत्र कवे दो गुरुजी बोले भई मन्तर दिया ने आपका ही तो मंत्र हम जब रहे होई को चमत का दीरे से का नहीं प्रूजा की तो मता सकते हमाँ तो मंत्र चलो कोने में आप नहीं तो दिया था मंत्र के मार लोटा खपार भोड़ दी गुरुजी बोले यह कौन सा मंत्र बोले आप ही नहीं दो अब तब इनको गुरुजी को बाकिया ध्यान आया वोले हम जाड़े जंगर जा रहे थे हम तो मारे की धन्य है गुरु की परंपरातोस नाम मंत्र मुख से जो निकला वही मंत्र बन गया और इतना बड़ा चमत्कार करें सास्त्र कहते हैं ध्यान मूलं गुरूर मुर्ति पूजा मूलं गुरूर उपदं मंत्र मूलं गुरूर पाक्यं मुच्छ मूलं गुरूर उपदं ध्यान के लिए अगर कुछ है किसी का ध्यान करना चाहो तो गुरू मूर्ति का ध्यान करो पूजा करना चाहते हो तो गुरू के पाद कमलों की पूजा करो मंत्र चाहते हो तो गुरू के वाक्य ही मंत्र है और मोक्ष प्राप्त करना चाहते हो तो गुरू कृपा से ही मोक्ष प्राप्त संब्द है तो स्वामी जी किसले पहली चौपाई राम जर्द मानस करें गुरू को समर्द करें